दोस्तों एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आपको टू मार्क्स वाले importanquestions बताने वाला हूँ, क्योंकि क्वेश्चन आंसर्स को लेकर आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आप लोग की कमेंट्स आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा आप लोग की डिमांड आ रही है कि क्वेश्चन आंसर्स बता दी जाए इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। इसलिए आज जो वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको ओनली 25 क्वेश्चंस बताने वाला हूँ। अगर आप इन 25 क्वेश्चंस को लर्न कर लेते हैं तो आपके 20 मार्क्स फिक्स हो जाएंगे। जी हाँ, 20 मार्क्स यानी कि 2 मार्क्स वाले आपके जो क्वेश्चंस आएंगे वो 20 मार्क्स के आएंगे। इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है। केवल स्क्रीनशॉट लेने से काम नहीं चलेगा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेकर इन क्वेश्चंस को डायरेक्टली निकालना चाहते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि आपको पूरा गणित समझना होगा और पूरा गणित समझने के लिए आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखना होगा, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम की है। तो चलो बातें बहुत ज़्यादा हो गई हैं, अब काम की बात करते हैं और शुरुआत करते हैं। अब देखो ज़रा गणित समझो। आपके जो क्वेश्चन आंसर आएंगे वो 32 मार्क्स के आएंगे। सेक्शन डी में जो क्वेश्चन आंसर आएंगे, जो क्वेश्चन आएंगे वो टोटल 32 मार्क्स के आपके ओनली क्वेश्चन ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि एक्सटेट को अलग करके, ग्रामर ये सारी चीज़ों को अलग करके 32 मार्क्स के आपके क्वेश्चन आएंगे। उसमें से आपके 20 मार्क्स के, आपके कितने मार्क्स के, 20। मैं आपको यहाँ पे एक एक चीज़ क्लियर बता देता हूँ जिससे कि आप पूरा गणित समझ जाएंगे। 20 मार्क्स के आपके जो क्वेश्चंस आएंगे ये टू टू मार्क्स के आएंगे। कितने मार्क्स के आएंगे? टू टू मार्क्स के आएंगे, जिससे कि आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। वही क्वेश्चंस मैंने आपके लिए निकाले हुए हैं। दो दो नंबर के आपके 10 क्वेश्चंस आपको जो करना है वो आपको <laughs> 20 नंबर दिलवाएंगे, और वो कैसे आएंगे वो भी ज़रा समझ लो। देखो आपकी जो पहली वाली बुक है फ्लेमिंगो, कौन सी है? फ्लेमिंगो, ठीक है। फ्लेमिंगो में पोएट्री है और प्रोज है। तो जो प्रोज के चैप्टर जो है, प्रोज के मैं यहाँ पे एक एक चीज़ आपको लिखकर समझा देता हूँ जिससे कि आप बहुत कम टाइम में अच्छा स्कोर कर पाएँ। फ्लेमिंगो जो आपकी पहली वाली बुक है उसमें जो प्रोज है ना, उसमें से 5 आपके क्वेश्चंस आएंगे टू टू मार्क्स के, ठीक है। तो आपको 10 नंबर तो ये मिल जाएंगे। कितने मिलेंगे? 10 नंबर मिलेंगे प्रोज के। इसके बाद आपकी जो पोएट्री है, जो आपकी पोएट्री है, तो पोएट्री से आपके टू टू मार्क्स के 3 क्वेश्चन आने वाले हैं, तो 6 नंबर आपको ये मिल जाएंगे, ठीक है। पोएट्री तो टेन प्लस सिक्स कितने हो गए आपके, बताओ ज़रा, 16। ये आपको फ्लेमिंगो से मिलेंगे, ये फ्लेमिंगो से आपको 16 नंबर के। इसके बाद आपकी जो सेकंड इंग्लिश है यानी कि Vistas, कौन सी है? Vistas, जो सप्लीमेंट्री रीडर है आपकी, तो Vistas से आपके टू टू मार्क्स के ओनली 2 क्वेश्चंस आएंगे, तो 4 मार्क्स आपको इसके मिलेंगे। 16 प्लस 4 तो ऐसे आपके हो गए 20। ये 20 नंबर आपके शॉर्ट क्वेश्चन से मिलेंगे, बाकी 32 आपके लॉन्ग से मिलेंगे। तीन तीन नंबर के 4 क्वेश्चन आएंगे आपके, वो आपको 12 नंबर दिलवाएंगे, ठीक है। इस तरह से 12 और प्लस 20 तो 32 मार्क्स हो जाएंगे। तो अब इन क्वेश्चंस को आपको समझना है, ठीक है। ये तो समझ में आ गया कि कैसे कैसे आएंगे आपके, ठीक है। अब ज़रा ये क्वेश्चंस को देख लीजिए। फर्स्ट वाला क्वेश्चन, What is the kind of pain and ache that the poet feels. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आपके जो पोएट्री के क्वेश्चंस आएंगे उनमें से जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बच रहे हैं, लास्ट ईयर आने जो क्वेश्चंस आए हैं या इससे पहले जो क्वेश्चन आप तक पूछे जा रहे हैं, सब कुछ गणित लगाने के बाद ही मैंने क्वेश्चंस को निकाला हुआ है। तो पहला क्वेश्चन जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से आपको लर्न करना है। What is the kind of pain and the ache that the poet feels. तो वो जो पोइटेस है कमला दास है, वो किस तरह का दर्द, किस तरह की पीड़ा को महसूस करती हैं। आपने स्टोरी पढ़ी है, आपको पता है कि भाई उनको उनकी मदर के सेपरेशन मतलब सेपरेट होने का डर रहता है, क्योंकि उनकी जो मदर है उनसे कहीं बिछड़ ना जाएं, कहीं उनकी डेथ ना हो जाए, क्योंकि वो एजेड है, 66 की हो गई हैं। तो इस चीज़ का उनको डर रहता है कि कहीं उनकी जो मदर है वो उनको छोड़कर ना चली जाए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एजेड है। इसी वजह से ये उनको एक दर्द होता है, जो पेन है, जो पीड़ा है, वो माँ से बिछड़ने की है, ठीक है ना। तो ये स्टोरी आपने पढ़ी है, तो इसके क्वेश्चन के आंसर आपको पता है, तो उनको आप ईजिली लर्न कीजिए। अगर नहीं करें और लर्न कर ली तो रिवाइज कीजिए। पहला क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद सेकंड नंबर का है, why has the mother been compare to the late winters moon. Mother को लेट विंटर्स मून से क्यों कंपेयर किया गया है, यानी कि वो जो मदर है, कौन मदर है भाई, कमला दास की जो मदर है, उनकी तुलना लेट विंटर्स मून से क्यों की गई है। भाई देखो, जब कोई बूढ़ा हो जाता है और एटलीस्ट मतलब कि जो 66 पर जब पहुंच जाता है, तो वो जो चेहरे की जो ब्यूटी है, जो चेहरे का जो ग्लो है, वो डिम पड़ जाता है, मतलब कि वो चेहरा जो है वो फेड हो जाता है, मुरझाने लगता है। जिस तरह से फूल मुरझा जाते हैं उस तरह से चेहरे की जो ब्यूटी है वो डिम पड़ जाती है, शाइनिंग कम हो जाती है। जैसे कि लेट विंटर्स में जो मून रहता है, तो वो मून जब लेट विंटर्स में निकलता है तो वो अपनी पूरी ब्राइटनेस को नहीं शो कर पाता है, उसकी जो ब्राइटनेस है वो डिम पड़ जाती है। जैसे किसी इंसान जब बूढ़ा होता जाता है तो उसके चेहरे का जो ग्लो है वो कम होता जाता है, ठीक है ना। तो बस इसी वजह से कंपेयर किया गया है, तो आपने इसको <laughs> पढ़ा है और इसको अच्छे से कवर कर लेना, मतलब कि एक दो बार देख लेना, ठीक है। टू क्वेश्चन हो गए। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। What is the sadness that the poet refers to in the poem. तो इसको भी आप लर्न कीजिएगा, ठीक है। सैडनेस मतलब होता है दुख। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, list the things that cause suffering and pain, और what is, what is suggested by the image massive weight of uncle's wedding band. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस आपको ये 25 क्वेश्चन, ओनली 25 क्वेश्चन मैंने आपके लिए निकाले हैं जो आपको 20 मार्क्स दिलवाएंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। What was the plea of the folk who had put up the road side stand. Question number 7 है, list the things beauty, things of beauty mention in the poem a thing of beauty. वैसे तो ये क्वेश्चन ट्वेंटी, 2022 में आया, लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया है, लेकिन फिर भी मैंने डाल दिया कि हो सकता है ये रिपीट हो जाए। इस क्वेश्चन को मैंने डबल से ले लिया है, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से लर्न कीजिएगा, और लर्न आपने कर लिया होगा, सिर्फ लिस्ट बताना है आपको कौन कौन सी चीज़ों में ब्यूटी होती है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। What had been put up on the bulletin board. अब देखो भाई, 1 से लेकर जो 7 तक मैंने क्वेश्चन निकाले हैं, तो आपके जो 6 मार्क्स के पोएम से में से क्वेश्चन आएंगे, तो उनमें से मैंने ओनली 7 क्वेश्चन निकाले हैं।
इन सेवन क्वेश्चन में से आपके दो तीन क्वेश्चन फंस जाएंगे, दो फंस जाएंगे तो चार नंबर हो जाएंगे, तीन आ जाते हैं तो आपके छः नंबर हो जाएंगे, ठीक है ना। ओनली सेवन क्वेश्चन पोएम में से निकाले हैं भाई, इससे ज़्यादा कम क्या करें, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम हमारे प्रोज के क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन नंबर एट है, what had been put up on the bulletin board. भाई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो हज़ार तेईस का संभावित क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। तो दो हज़ार तेईस का संभावित क्वेश्चन है, what had been put up on the bulletin board. अब तक आपने जितने भी एग्जाम दिए हैं, आपने प्री बोर्ड दिया है, इससे पहले आपने हाफ ईयरली दिया है, फिर आपने टर्मिनल दिया होगा या आपके टेस्ट हुए होंगे, तो टीचर ने भी सबसे ज़्यादा इस क्वेश्चन को ज़रूर दिया होगा। टर्मिनल में देखा होगा आपने, हाफ ईयरली में देखा होगा, प्री बोर्ड में भी हो सकता है देखा हो। तो भाई ये जो क्वेश्चन है ये दो हज़ार तेईस का संभावित क्वेश्चन है, इसलिए आप अच्छे से लर्न कर लेना। What had been put up on the bulletin board, bulletin board पर क्या <coughs> चिपका हुआ था। देखो बुलेटिन बोर्ड होता क्या है, देखो भाई बुलेटिन बोर्ड जो है तो आप इसके नाम में कंफ्यूज ना हो। बुलेटिन बोर्ड मतलब सीधा सा सिंपल नोटिस बोर्ड है। क्या है ये? नोटिस बोर्ड, ठीक है। तो नोटिस बोर्ड आपने अपने स्कूल में देखा होगा, स्कूल के अलावा और ऑफिस में भी आपने नोटिस बोर्ड देखा होगा। अगर हम स्कूल का एग्जांपल लें कि स्कूल में एक नोटिस बोर्ड होता है या इसके अलावा और भी नोटिस बोर्ड होते हैं। नोटिस बोर्ड था, उस नोटिस बोर्ड पे क्या नोटिस लगा हुआ था भाई? नोटिस बोर्ड पे यही नोटिस लगा हुआ था कि an order had come from Berlin to teach only German language in the place of French language in the schools of Alsace and Lorraine. तो अल्सेस एंड लॉरेन के जो स्कूल्स थे वहाँ पे अब जर्मन चलेगी, वहाँ पे जो फ्रेंच लैंग्वेज है वो नहीं चलेगी, ठीक है ना। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, what did Franz notice that was unusual about the school that day. तो फ्रांज ने उस दिन अपने स्कूल में क्या अजीब चीज़ें देखी, क्या अनयूजुअल चीज़ें देखी। तो भाई जब ऑर्डर आ गया था कि अब इस स्कूल में फ्रेंच लैंग्वेज नहीं चलेगी, जर्मन लैंग्वेज चलेगी, टीचर जो ऑलरेडी पढ़ा रहे थे अब वो नहीं पढ़ाएंगे, तो सब कुछ चेंजेस था वहाँ पे, सब कुछ पीसफुल एटमॉस्फेयर था, यानी कि सब कुछ साइलेंट था, सब कुछ स्टिल था, सब बिल्कुल एक शौक में थे भाई, सबको एक शौक लगा हुआ था, एक झटका लगा हुआ था, इसी वजह से सब कुछ चेंजेस था वहाँ पर। पूरी तरह से शांति थी, कोई शोरगुल नहीं था, हसल बसल बिल्कुल भी नहीं था, जैसा यूजली स्कूल में होता है, शोर शराबा होता है, बेंचेस का और टेबल्स की आवाज़ें आती हैं, नॉइस आता है, स्टूडेंट्स क्रिएट करते हैं, तो ऐसा कोई नॉइस नहीं था, सब कुछ पीस था, स्टिल था, ठीक है ना। तो ये चेंजेस था भाई। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन है, what make the city of Firozabad famous. भाई फिरोजाबाद फेमस क्यों है? भाई फिरोजाबाद फेमस जो है वो <coughs> बैंगल्स मेकिंग के लिए फेमस है, मतलब यानी कि चूड़ियाँ बनाने के लिए फेमस है। आप गूगल कर लेना, यूट्यूब पे देख लेना कैसे बैंगल्स को बनाया जाता है। तो ये जो फिरोज़ाबाद है, तो फिरोज़ाबाद चूड़ी बनाने के लिए फेमस है और फिरोज़ाबाद में इंडिया का ग्लास बैंगल्स इंडस्ट्री का सेंटर भी है। तो Firozabad is famous for its glass bangles, है ना, अपने ग्लास बैंगल्स के लिए famous. It is the centre of India's glass blowing industry, तो ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री का सेंटर भी है। तो ग्लास बैंगल्स यानी कि वो जो कांच की चूड़ियाँ होती हैं, तो कांच की चूड़ियाँ बनाने के लिए फिरोज़ाबाद फेमस है, ठीक है। यूपी में आता है ये, उत्तर प्रदेश में आता है, ठीक है। ये टेन वाला क्वेश्चन हो गया, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद question number eleven, why was Sahib unhappy while working at the tea stall. तो भाई टी स्टॉल पर काम करके साहिब जो था वो अनहैप्पी क्यों था, यानी कि दुखी क्यों था। अब साहिब का पूरा नाम पता होना चाहिए, साहिब आलम।
अब ये जो साहेब है, ये साहेब एक चाय की दुकान पे काम करके खुश क्यों नहीं था? भाई खुश इसलिए नहीं था कि इससे पहले जो काम करता था गार्बेज को कलेक्ट करने का, कचरा बीनने का जो काम करता था, तो वो खुद का अपना काम था। अब उसका जो बैग था वो खुद का अपना होता था और बैग जो था वो लाइट था, उसका ज़्यादा वेट भी नहीं होता था। जहाँ दिल चाहता था वहाँ जाता था, जब तक दिल चाहता तब तक वो अपना काम करता था, वापस घर आ जाता था, क्योंकि वो अपना मालिक था। भले छोटा काम है जो भी है, लेकिन वो खुद का था। लेकिन अब ये जो काम करता है तो एक नौकर की हैसियत से काम करता है, चाय की दुकान पे एक नौकर की तरह काम करता है। तो भाई वो जो स्टील कैनिस्टर है वो उसका भी नहीं है, तो वो जो मालिक है उस शॉप का उसी का स्टील कैनिस्टर है और ये भारी है इसके बैग से। अब इसको लोगों की सुनना पड़ती है। पहले वो अपनी मनमर्जी का मालिक था, अब ये अपनी मनमर्जी का मालिक नहीं है। इसी वजह से भाई खुश क्यों होगा, कैसे हो सकता है, खुद खुश नहीं था। तो साहिब वॉज नॉट हैप्पी। तो इस आंसर को आप अच्छे से पढ़िए। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 12 है, how did the instructor build a swimmer out of Douglas. तो वही जो इंस्ट्रक्टर था यानी कि जो कोच था, उसने डगलस में एक स्विमर को किस तरह से बिल्डअप किया, क्योंकि डगलस, डगलस एक ऐसा नाम है जिसको कभी पानी से डर लगता था, वो अफ्रेड होते थे क्योंकि वो डूबते डूबते बचे थे। लेकिन एक टाइम ऐसा आया है कि वही बंदा जो पानी में डूबते डूबते बचा वो एक अच्छा तैराक बना, एक स्विमर बना। अब स्विमर बनाने में सबसे ज़्यादा रोल प्ले करा किसने, इंस्ट्रक्टर ने, यानी कि इसके कोच ने। तो जो इंस्ट्रक्टर था इसने किस तरह से इसको ट्रेनिंग दी, किस तरह से इसके अंदर एक तैराक बनाया डगलस के अंदर, वो आपको बताना है। भाई उसने किस तरह से इसका डर को ओवरकम करा, एक बेल्ट के हेल्प से इसको तैरने की प्रैक्टिस कराई, स्टेप बाय स्टेप को प्रैक्टिस कराई, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको पढ़ना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 है, from where did the pedlar get the idea of the world being a rat trap. तो मतलब कि वो जो पेडलर था, पेडलर मान यानी कि जो फेरी वाला था, तो वो जो फेरी वाला था पेडलर रेड ट्रैप से, तो उसको आइडिया कहाँ से आया कि जो वर्ल्ड है ये भी तो एक चूहेदानी है। क्योंकि देखो भाई उसका काम ही था चूहेदानी बेचना, रेड ट्रैप बेचना। अब वो घूम फिर कर मतलब कि पैदल चलकर वो अपनी चूहेदानी बेचता था। अब उसके दिमाग में तो वही रहता था कि भाई किस तरह से वो अपनी सेलिंग को इंक्रीज़ करे और दो पैसा कमाए, ठीक है ना। तो अब उसको एक दिन आइडिया आया कि ये जो वर्ल्ड है ये भी तो एक चूहेदानी है ना, एक बड़ी सी चूहेदानी है, बिग रेड ट्रैप है, क्योंकि सब इसमें फंसते जा रहे हैं, लोगों को ये अट्रैक्ट करती है, अपनी तरफ आकर्षित करती है और बस इसके चक्कर में लोग फंस जाते हैं और इससे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलता है। तो बस यही उसने कंपेयर कर लिया। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा 14 है। क्वेश्चन नंबर 14 है, why did Gandhi agree to settlement of 25% refund to the reformers. तो भाई जो गांधी जी थे, गांधी जी ने 25% पर क्यों अपनी सहमति दे दी, एग्री कर लिया सेटलमेंट से कि फार्मर को 25% रिफंड मिलना चाहिए। भाई देखो, सबसे पहली बात तो जो थी कि वो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसको झुका दिया था इन लोगों ने, फार्मर्स ने, गांधी जी ने, तो वो इनकी शर्त को मानने के लिए मजबूर हो गए थे। तो ये सबसे बड़ी जीत थी गांधी जी के लिए। इसलिए गांधी जी ने सोचा कि something is better than nothing, कि एटलीस्ट वो हमारे सामने झुक गए हैं और 25% भी अगर रिफंड मिल रहा है फार्मर को तो ये भी हमारे लिए काफ़ी है। मेन चीज़ ये है कि हमारी जीत हुई और उनकी हार हुई। तो अब जैसे तैसे 25% है तो उस पर सेटलमेंट कर ले जाए, क्योंकि वो हमारी शर्तों को मानने के लिए तैयार हो गए। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 15 है, What is the writer mean by the fairy misery of those subjected to makeup, इसको आपको लर्न करना है फेरी माइजरी के बारे में, मेकअप डिपार्टमेंट में क्या कुछ प्रॉब्लम होती थी। How does Derry get his face burn, भाई वो जो डेरी था, डेरी का चेहरा कैसे जल गया था वो आपको बताना है। सेवनटीन है, what are some of the positive views of interviews, तो इंटरव्यू के आपको पॉजिटिव व्यूज़ बताना है कि भाई ये जो इंटरव्यू हुआ होते हैं जो सेलिब्रिटीज़ हैं तो उसके पॉजिटिव व्यूज़ पे आपको फोकस डालना है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, where was it most likely that the two girls would find work after school, तो वो जो टू गर्ल्स थी वो स्कूल के बाद उनकी स्टडी के बाद कहाँ पर उनको वर्क करना था। और देखो इसी क्वेश्चन को यहाँ पे दिया है, what were the option that Sophie was dreaming of, तो वो जो सोफी थी वो क्या ऑप्शन देख रही थी, क्या सोच रही थी अपनी लाइफ में, क्या सपने कुछ देख रही थी। तो ये दोनों ही क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ जाते हैं ट्वेंटी नंबर पे, what is the third level refer to, भाई थर्ड लेवल किस चीज़ को रेफर करता है, तो आपको बताना है कि थर्ड लेवल भाई किस चीज़ को रेफर करता है, सबवे को रेफर करता है ना। और थर्ड लेवल कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक मनगढ़ंत कहानी थी, कुल मिला के थर्ड लेवल एक सोच थी। रियलिटी में टू लेवल हुआ करते थे, थर्ड लेवल तो सिर्फ सोच थी चार्ली की। Question number third twenty one, do you think that the third level was a medium of escape for Charlie, तो भाई आपको क्या लगता है कि जो थर्ड लेवल था चार्ली का बचने का एक स्केप, मतलब कि बचने का एक रास्ता था, वो इस प्रॉब्लम से, इस दुनिया से, <clears throat> इस भीड़ भाड़ से बचना चाहता था थर्ड लेवल पर जाकर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, what did the royal infant grow up to, वही जो रॉयल इन्फेंट था यानी कि अपने कौन, Tiger King जंग जंग बहादुर जिलानी, तो ये जो Tiger King थे किस तरह से पले बढ़े, ठीक है। तो भाई अब रॉयल इन्फेंट थे यानी कि शाही परिवार के थे, तो इनकी जो परवरिश हुई वो पूरे शाही तरीके से हुई, यानी कि इनको पूरा इंग्लिश एटमॉस्फेयर दिया गया, इंग्लिश नहीं इनको टीचिंग करा, इंग्लिश काऊ का मिल्क दिया गया, इंग्लिश मूवीज ये देखा करते थे, हर तरह से इनका जो एटमॉस्फेयर था वो राजकुमार की तरह था। किसकी तरह? राजकुमार की तरह परवरिश हुई थी। Twenty three, what were the different names given to the king of Pratibandapuram, भाई प्रतिबंधपुरम को क्या-क्या अलग-अलग नामों से जाना जाता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आपको अच्छे तरीके से इनके नेम्स को लर्न कर लेना है, ठीक है। Tiger King तो इनका शॉर्ट नेम था, लेकिन इसके अलावा इनको जंग जंग बहादुर के नाम से जाना जाता था, प्रतिबंध के, के जो किंग थे अलग-अलग नामों से जाना जाता था, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, what are the indication for the future of humankind और what will doctor Sadao and his wife do with the man, ठीक है। डॉक्टर सदाओ और उनकी वाइफ ने उस इंजर्ड मैन के साथ क्या किया, वो जो अमेरिकन इंजर्ड मैन था जो कि इनेमी था इनका, उसके साथ क्या किया, उसकी जान बचाई और क्या किया कि इंसानियत का फ़र्ज़ निभाया। तो बच्चों देखो ये पच्चीस क्वेश्चन मैंने आपके लिए निकाले, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कई कोई ज़्यादा नहीं है, ठीक है ना। पच्चीस क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, ठीक है। इन पच्चीस क्वेश्चन को अगर आप लर्न करते हैं तो जैसे कि मैंने ट्वेंटी कहा था, ये ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स आपके आएंगे। मैं हंड्रेड परसेंट का तो दावा कभी नहीं करता, ठीक है, एक बार फिर से सुन लीजिए ध्यान से, जिससे कि आप किसी भी तरह से गलतफहमी का शिकार ना हो। हंड्रेड परसेंट का दावा मैं बिल्कुल भी नहीं करता, मैं दावा करता हूँ ninety nine point nine percent का, ठीक है ना। तो ये जो बीस नंबर के क्वेश्चन है, तो बीस में से कम से कम आपके चौदह या सोलह नंबर के सिक्सटीन मार्क्स के तो आपके क्वेश्चन क्वेश्चन मतलब कि अगर नाइन्टी नाइन है तो भाई सिक्सटीन से लेकर एट्टीन के बीच में आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। नो क्वेश्चन इसमें से फंसने के चांसेस हैं। कितने? एट्टीन मार्क्स के नाइन्टी नाइन क्वेश्चन आपके फंसने के चांसेस है और ट्वेंटी फंस जाएँ तो आपकी किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी है। हंड्रेड परसेंट का दावा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट आपके क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें, ठीक है ना। तो ये पच्चीस क्वेश्चन अगर आप लर्न करते हैं तो ये आपको अठारह से लेकर बीस के बीच में नंबर दिलवाएंगे। बस इनको आपको लर्न करना है। अब कुछ स्टूडेंट सोचेंगे नहीं आए, भाई नहीं आए तो आप मत लर्न करो। कई स्टूडेंट्स इस तरह की बातें करते हैं, कमेंट्स भी करते हैं कि अगर ये नहीं आए तो इसलिए मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कह रहा हूँ। अगर आपको ट्रस्ट नहीं है अपने टीचर के ऊपर जो आपको पढ़ा रहा है, जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आ रहा है, इतनी मेहनत कर रहा है, तो भाई अगर आपको ऐसा लगता है कि ये नहीं आए तो क्या करेंगे, नहीं आएंगे तो आप हंड्रेड परसेंट लर्न करो, पूरे पूरे क्वेश्चन लर्न करो। जितने भी सौ दो सौ क्वेश्चन आपके दिए गए हैं बस आप सब लर्न करने बैठ जाओ, रट्टा मारना शुरू कर दो बस, ठीक है। मत पढ़ो इंपॉर्टेंट के चक्कर में, ठीक है। अब हंड्रेड परसेंट तैयारी करो, सारे क्वेश्चन लर्न करो। और अगर बात मानना है, कम टाइम है, ज़्यादा आपने स्टडी नहीं करी है, तो बस पच्चीस क्वेश्चन को और रट डालो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.